कि उठी ना राजा साय मुझे नीन दा रही है राणी साय अगर आपको नीन दा रही है तो आप जाकर सो जाएए ना पाजी तो अभी शुरू हुई है अंकीली में मुझे डर लगता है लिखते भूत प्रिता जाएंगे भूत क्या हुआ अगर बादल गर्जे ही गर्जे और बरसे नहीं तो क्या होगा फोलो काएं फोल पत्ता मुर्चा जाएला मैं मुर्चाना नहीं चाहते के सर इन आखों में तुझे क्या दिखाए देता है कि दिखाओ कि प्यास कि यह कैसे बुझेगी आप बोलो तो बादल के पास संदेशा लेड़ जाओ किस बादल के पास ऐसा बादल है जो परसे ला पर गर्जे लोग हो ना उस बादल का पे नामधन को होगा वो बादल आसमान पे को न रहे प्रित्ती पे रहे तबी तु कहते हूं तु दासी नहीं भाईली है मेरी केसर भाई आप अपनी गरज के लिए आदमी को नीचे उतरना ही पड़ता है एक बात करनी थी था से फर्माओ देखो जी था का नाक नक्षा जितना भी तीक हो पर बुद्धी था की एडिया में इस त्रिजात को तो थे बिल्कुल समझाई को ना क्यों क्या हुआ अगर थे वचन दो कि ये राज इस त्रेखन की छस से कदे बाहर नहीं जाएगा तो ही मैं अपना मुन ना खोलो कि राजपूत का वचन है कि राणी साहब के बारे में थारों कहीं विचार है कि सच कहूं तो कि मुझे उनसे थोड़ा डर लगता है डर क्यों कि पता नहीं उनकी आखों में क्या है था की सूरत कदेवा के आंख हमें जहां कर दो देखो आप तुरंत यहां से चली जाईए कि बना मैं इसी समय आपको ले जाकर राजा साब के सामने खड़ा कर दूंगा करम पूटिया सो चले बाद में पस्ता है लो उंद्रा कहीं को साड़ो कि अगर भावरा फूल पर नहीं मन रहा है तो फूल का महतना तो बेकार है ना के सर सो तो है कि मगर भावरा तो वफादार नहीं होता कि मैं समझ की था कुछ सर जो तो इतनी समझदार है तो तेरे उसे क्यों नहीं समझा सकते की नहीं कि राजसा की बिल्ली को तारन है अरे वह वह तो भी वह बिल्लो चैर अब कि डूबने कितनी चैर तो पानी में क्यूं डूबते हो प्रेम के दरिया में डूबो गोजाई का तारोला अब क्यूं मेरे पीछे पढ़ी हो केसर भाई मैंने राजसा का नमक खाया है तो अब वाकी मेरच भी खार देख लिए सिसी करता फिर होला हुआ हुआ कि आप रानी सा का संदेशा लाई है उन्हें भी प्रेम परीक्षा देनी होगी लेकिन मेरी तीन शर्तें पूरी करके कुर से तीन शर्तां पहली तो ये क्योंने राजसा की आखों के सामने उनकी बिल्ली तारा को मारना होगा काई और दूजी शर्त वो वो तो करम पूठा पहली सर्त हो जाने के बाद बताएगा अरे गजंदर शिंग क्या बेतु की चाल चली है तुमने अठाव से बहन से मिलने अंदर नहीं आ सकते थे कुवर साम संभालिय जीजा साथ आपकी रानी तो गई इनकी रानी तो ये बिल्ली तारा है और ये कहीं नहीं जाएगी की तार नहीर रानी झाएग कुमर साथ आप ही पताए मैंने क्या गलत किया मैं देखती रहती थी और राजा साथ जब देखो तब इसे सेल आते रहते थे इन्होंने इसकी आदत इतनी बिगार दी थी कि रात में भी यह मारे बीच में आके सोचा दी थी मैं कब से मौका ढून रही थी अपनी डाहन निकालने का मगर चाथ थी किसी ऐसे मर्द के सामने निकालो जो मेरे मन के पीडा समझ सके आप अंदर पता रहे हैं इसे कब तक होशा जाएगा सुबह तक तु आई जाए लो बहुत ध्यान से देखपाल करना इसकी किसी के नजर में ना आए कब तक विले से तुमनना परेंश है जब तक बादल में बसे वादली गरजे क्योंनी बादली बरसे क्यों निरे लावनी बाई सा बैठी प्यासी बरसे क्यों निरे बादली तो मगर उसने दूजी शर्त क्या पताए वो गदर्ड़ियों बोले कि जारी सुपना राणी साथ ने सुना दियो वो समझ दारे अपने आप समझ जाए लिए यह तो हम दोने के बीच खेल हो रहा है तो समझी कि नहीं वो चाहता है कि मैं राजासा का दाथ तोड़कर उसे भेजू कहीं राजासा प्रुदाथ बाबलों के कहीं के सर बाबली तो मैं हो गई हूं मुझ खोलो वाप रे आपका ये दाथ तो बिल्कुल सर गया है इसे तुरंद निकलवान है तो आसपास के दाथ पी सर जाएंगे मैं कली छेदीमल जी से कहती हूं कि वो अपनी साले को भेजे ने ने उसे मत पुलवाना क्यों वह साला मादो सिंग का चात्प्रोशी और कौन निकाल सकता है आपकी दासी हां मैंने बच्पन में कितनी गायवैसों के दाथ निकाले हैं अच्छा लेकिन धर्दबात होगा ना इत्ता सा भी नहीं बस आप गटा कर टेक पूरी बोतल पीचा अच्छा यार योची पियो इसे दाथ ने धीरे धीरे बिना तकलीफ के पकड़के की चलो और यारी संदासी इसे दाथ पकड़ो और योग की चलो फेर भी जो बात नहीं बने न तो तो आप सीधे या तोड़ा से ताहते तोड़ देओ हाँ सो मत लो कर दो काम तबाम आजी कर जो कर जो कर जो कर जो काई हो यो की संखोच में पड़ गई लावनी बाई सा मन कचोटता है अरे राजे जी का मन तो नी कचोटा ना जब इस अदेर उमर में थाकी जैसी कच्छी उमर की छोड़ी को भ्याकर लाया हां दर्पो मत नहीं तो समझो मारी तरह से ना थकी भी पड़ी रह जड़ी बढ़ो आगे है हुआ है हुआ है और तीजी सरत देखो के सर भाई मैं राजा साह की पीट पीछे कुछ नहीं करूंगा जो भी करूंगा उंकी आखों के सामने करूंगा राजा साब किया क्या क्या आगे आप राणी साह को बता देना यह मेरी तीस्तिर शर्त है कि कि अधिकी सोच विचार में पढ़ गया लावनी बाई सा यह सरत तो इंदर देवता भी जमीर पर आ जायना तो भी पुरी को ना कर सके करम फूठिया साड़ा एसी बास सोच जी भी तो कहिए सोची राजा जी की आँख्या के सामने रास लीला बावलोग यह का है पहली सर्त में तो बिल्ली ने मरवादी और दूजी सर्त में राजा जी का दात उबात यह बिला बाती और अभी एसी टेडी मेडी सारत कि दोख की बास साड़ों मरत की जातिया यहां हो है मारे वाले ने देखो न यह नाम कुदार चलो गयो मारा हाता पे पहला सिंग्राठोर रंचोड साड़ों मारी तु न थी यहां के यहां पड़ी रेगी कोई कहानी सुना काई मेरी नानी सा कहती थी कि जब मंदविधा में हो कहानी सुनने चाहिए कहानियों में ज्यान का भंडार चिपा होता है एक बर काई हुए हो एक जंगल से बराजा रिची रास्ता में शाम पड़ गी तो एक पेड के नीचे बराद वाला ने आपनों डीरू डाल दिया उन पेड के उपर एक भूत रहतो भूत के पास एक हैसी ताकती कि जैसा भी फढ़ो खाना चाहता था न वहीं फ़ल उस मैं मेरा मचाने को मन कर रहे हैं ओच्छा हुआ है हुकुम आप हुकुम दें तो मैं पेर पचाड़ सकता हूं आप पेर पट शड़ सकते हो अरे इस पेर पर तो बेभी चड़ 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 चांग हूं आप तो चड़ लें पेथी संग हुआ हुआ कैसे बोलू हुकुम मुझे तो आगों पर विश्वास नहीं हो रहा है क्यों जो का चार दिवारी के अंदर होना चाहिए हो आप दोनों यहां खुले में पहली आमद बजाओ बोला आप दोनों एक दूसरे के साथ नीचे उत्रो और रंगीला रंगीला गया रंग लेने नीचे उत्रों पूछे इससे कि इसने क्या देखा है हुकुम आप दोनों संभोग कर रहे थे हैं जूट यह जूट बहुत है आप पेर पर चड़ सकते हैं ना आप चड़की देखिए कि इसे वो कैसे दिखाई दिखाई दिया जो कभी हुआ ही नहीं स्थर्ण दिखाई परे रंग इली अरे रंग इली रंगीली राप कैसे काटू अकेले मेरे रंगीली मेरे नेनो की काजल रंगीली कुछ भी नहीं मैं कि अन्दा अन्दा हो आप दोनों भार में गया कविदे मैंने तुछ पर विश्वास किया और तो ने मेरी पीट में भी नहीं सामने साथ और गोब आपके आखें अपको ध्रुपा ये यूति तेरी तिरी आखोंका पारी उतर गया है नीचे उतरी आप तुराई है है निचे उतरता हूं नीचे उतरता हूं हाँ अ के रहन है कि ऐसा जूटा अरूप लगाने से पहले जिसे करना तो दूर मेरे लिए सोचना भी पाप आप बेज इड़क मेरे सीने में ये खंजर उतार दे सुहा की राच से लेकर आज तक आपने मुझे कुछ दिया नहीं और आज दिये भी तो वैश और निरलर जैसे बोलो की अनमोल ग तो मैंने अपनी आँखों से देखा वो बात काटने की ख्षमा होकुम लेकिन मैंने जो अपनी आँखों से देखा वो होना हुए इस पेर पर किसी भूत प्रेत का वास है ला फिर किसी तांत्रिक की आत्मा का हाँ यह संभव है हमारे पुर्बच ने एक तांत्रिक को जहां असा दिया था और उसने जहीं से वादिले थी यह संभव है जाजागी तो चौसंधे तांत्रिक की आत्मा का खेल है प्रेमारी रूप चीगन गोर इसर्डो करोसा